तो दोस्तों, कई सारे देश भारत से हथियारों को खरीदने को लेकर इंटरेस्ट दिखा रहा है और भारत के द्वारा भी अपने हथियारों को कई सारे देशों के सामने ऑफ़र के तहत रखा गया है। इवन अगर देखा जाए तो कुछ ही सालों के अंदर भारत के द्वारा कई सारे इंडिजिनियस हथियारों को एक्सपोर्ट मार्केट में उतारा गया है, जिनमें अनमैन एरियल व्हीकल से शुरू करके फाइटर एयरक्राफ्ट, आर्टिलरी से शुरू करके मिसाइल, जहाजों से शुरू करके टैंक तक शामिल है। पर इन सभी हथियारों में से एक हथियार ऐसा है जो एक्सपोर्ट मार्केट में सबसे अधिक डिमांडेड भी है और सबसे अधिक पसंद भी किया जा रहा है। दोस्तों बेसिकली ये हथियार है ब्रह्मोस और ब्रह्मोस को लेके हाल ही में एक ऐसा खबर आया है जिससे भारत तो खुश है ही, साथ में Brazil भी खुश और Russia भी खुश हो जाएगा। बेसिकली दोस्तों, मैं यहाँ पे ब्रह्मोस मिसाइलों के Brazil को किए जाने वाले ऑफ़र के बारे में कह रहा हूँ। तो दोस्तों, Brazil के शहर रियो में Latin American defence and security नाम से एक इंटरनेशनल एग्जीबिशन मतलब लाड 2023 को आयोजित किया गया है और यहाँ पे भारत की तरफ़ से ब्रह्मोस एरोस्पेस भी पार्टिसिपेट कर रहा है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि ब्रह्मोस एरोस्पेस की तरफ़ से खाली पार्टिसिपेट नहीं किया गया है, बल्कि इस एग्जीबिशन के दरमियान ब्रह्मोस मिसाइलों के ऑफ़र Brazil के मिलिट्री के सामने भी रखा गया है। अब दोस्तों, कई सालों से तो बताया जा रहा है कि भारत के हथियारों को लेकर दक्षिण अमेरिकी देश या फिर कहे तो लैटिन अमेरिकन देशों के तरफ़ से भी काफ़ी इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है और भारत के एक्सपोर्ट मार्केट में लैटिन अमेरिका भी एक बहुत बड़ा मार्केट है। पर पहली बार की तरह भारत की तरफ़ से लैटिन अमेरिकन देशों के सामने अपने हथियारों को लेके इतना बड़ा प्रस्ताव रखा गया। इवन दोस्तों, अगर ये भी कहा जाए कि भारत की तरफ़ से पहली बार की तरह लैटिन अमेरिका में अपने डिफेंस इक्विपमेंटों के एक्सपोर्ट को लेके सबसे पहला प्रयास किया गया है, तब भी ये गलत नहीं होगा। दोस्तों, आज से करीबन 20 साल पहले ब्रह्मोस मिसाइलों को इंडिया के आर्म फोर्सेस में सर्विस में लाया गया था और 20 साल के बाद पहली बार भारत को ब्रह्मोस मिसाइलों को लेकर सक्सेस तब मिला जब फिलीपीन के तरफ़ से भारत से मिसाइलों को परचेज किया गया। फिलीपीन से ऑर्डर मिलने के बाद एक तरीके से कह सकते हैं कि पूरा दुनिया के सामने ही ब्रह्मोस मिसाइलों का दरवाज़ा खुल गया है और उसके बाद कई सारे रिपोर्टों में कई सारे देशों का ज़िक्र किया गया जिनके तरफ़ से ब्रह्मोस मिसाइलों को लेकर इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है। हाल ही में ही ब्रह्मोस एरोस्पेस के सीईओ अतुल दिनकर राणा के तरफ़ से अपने बयान में बताया गया है कि किस तरीके से आठ देशों के साथ ब्रह्मोस एरोस्पेस मिसाइलों के एक्सपोर्ट को लेकर नेगोशिएशन कर रहा है। अब दोस्तों, इन आठ देशों में Brazil भी शामिल है कि नहीं, इसके बारे में तो जानकारी नहीं है, लेकिन बताया जा रहा है कि ये देश अफ्रीकी, मिडिल ईस्टियन और साउथ ईस्ट एशिया के देश है। अब दोस्तों, Brazil अफ्रीका, मिडिल ईस्ट या एशिया में तो नहीं है, बल्कि उससे बाहर मतलब लैटिन अमेरिका में है तो इससे अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि शायद Brazil ऐसा नौवा देश होगा। भारत की तरफ़ से ब्रह्मोस मिसाइलों का ऑफ़र Brazil के सामने रखे जाने के बाद एक तरीके से ये जो खबर है, ये भारत, Russia और Brazil तीनों के लिए ही एक बड़ा खबर है। अब दोस्तों, भारत इन मिसाइलों को एक्सपोर्ट करेगा तो ऑब्वियसली भारत के लिए ये बड़ा खबर होगा। जबकि दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो Russia इन मिसाइलों के ज्वाइंट वेंचर पार्टनर है। मतलब इन मिसाइलों को भारत और Russia मिलकर ज्वाइंटली बनाया है तो मिसाइलों का एक्सपोर्ट से एक तरीके से Russia को भी फ़ायदा होगा। जबकि Brazil के लिए खुशखबरी इसलिए है क्योंकि इससे Brazil की जो ताकत है उसमें बढ़ोतरी किया जा सकेगा और दोस्तों, दुनिया में फ़िलहाल ऐसा कोई भी मिसाइल नहीं है जो ब्रह्मोस का बराबरी कर सके। दूसरी तरफ़ दोस्तों, कुछ साल पहले ऐसे भी खबर आया था कि Brazil अपने बेड़े के ग्राइपिन एयरक्राफ्टों में एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल के रूप में ब्रह्मोस मिसाइलों को इंटीग्रेट करना चाहता है और सुपरसोनिक लैंड अटैक या शिप अटैक वर्जन को Brazil की तरफ से अगर परचेस किया जाता है तो इसके लिए Brazil के सामने ब्रह्मोस एनजी का भी रास्ता खुल जाएगा। फिलहाल दोस्तों ब्रह्मोस के जो एयर लॉन्च वेरिएंट है इसका इस्तेमाल Brazil अपने एयरक्राफ्टों के द्वारा मतलब ग्राइपिन एयरक्राफ्टों से नहीं कर सकता, क्योंकि ये वजन में काफी भारी है और इस मिसाइल को कैरी करने का क्षमता सुखोई थर्टी एम के आई या सुखोई थर्टी फाइव जैसे एयरक्राफ्टों के पास ही है। पर ब्रह्मोस एनजी के रूप में जिन मिसाइलों को भारत बना रहा है वो ब्रह्मोस के एयर लॉन्च वर्जन के मुकाबले में करीबन आधा वजन का होगा। और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि इसे खाली Brazil के ग्राइपिन नहीं बल्कि भारत के तेजस जैसे हल्के वजन के एयरक्राफ्ट भी कैरी कर सकेगा। मतलब ब्रह्मोस मिसाइलों के जो लिमिटेशन है उसे ब्रह्मोस एनजी में समाप्त कर दिया जाएगा, जिससे कि ब्रह्मोस एनजी के एक्सपोर्ट पोटेंशियलिटी और बढ़ेगा। इवन दोस्तों अगर देखा जाए तो Brazil के लिए ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीदना कोई मुश्किल का बात नहीं होगा और किसी भी तरीके से Brazil के सामने इसके लिए कोई चुनौती नहीं आ सकता। Brazil एक ब्रिक्स का एक्टिव मेंबर है और दोस्तों ब्रिक्स में भारत भी है और Russia भी है। और ऊपर से अगर देखा जाए तो Brazil और Russia के बीच में भी ऐसा कोई टेंशन नहीं है जिससे ये कहा जा सके कि Brazil को मिसाइल बिक्री करने पे Russia की तरफ से नाराजगी जताया जाएगा। हालांकि दोस्तों Russia और यूक्रेन के जो लड़ाई है उसके कारण अमेरिका के प्रतिबंध हो सकता है, लेकिन इन मिसाइलों को भारत की तरफ से सप्लाई किया जा रहा है, ना कि Russia की तरफ से। और मिसाइलों के मैन्युफैक्चरिंग भी भारत में होता है और करीबन अस्सी परसेंट इक्विपमेंट इसमें इंडिजीनियस है, जिससे कि लगने वाले प्रतिबंध का भी संभावनाएं घट जाता है और Brazil आग बंद करके बिना किसी प्रतिबंध के डर से इन मिसाइलों को परचेस कर सकता है। अब दोस्तों इसके अलावा भी Russia और भारत के दोस्ती को लेके भी एक बहुत बड़ा खबर आ रहा है। खबर यह है कि Russia की तरफ से भारत के सामने और एक बेहतरीन ऑफर रखा गया। इस बार Russia के द्वारा कोई हथियार या कोई हथियार के टेक्नोलॉजी का ऑफर नहीं रखा गया, बल्कि Russia भारत को स्पेस सेक्टर में मदद करने के लिए एक नया रॉकेट इंजन का ऑफर किया है। रिपोर्ट के मुताबिक Russia के स्पेस एजेंसी के द्वारा सोमवार के दिन जानकारी दिया गया है कि Russia के स्पेस एजेंसी और भारत के स्पेस एजेंसी के बीच में R D one nine one rocket इंजनों के सप्लाई को लेकर बातचीत हो रहा है। Russia के स्पेस एजेंसी रॉसकॉस्मोस भारत को एक बड़े मार्केट के रूप में देख रहा है। और दोस्तों आपके जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि यूक्रेन और Russia के लड़ाई शुरू होने के बाद एक तरीके से रॉसकॉस्मोस अपने रॉकेट इंजनों के भी सप्लाई अन्य देशों को नहीं कर पा रहा है। इवन इससे पहले रॉसकॉस्मोस अपने रॉकेट इंजनों का एक्सपोर्ट यूनाइटेड स्टेट तक को करता था। आर डी वन नाइन वन असल में केरोसिन लिक्विड ऑक्सीजन इंजन है, जो कि Russia के स्पेस एजेंसी के द्वारा अंगारा रॉकेट बूस्टर में इस्तेमाल किया जाता है। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो नॉर्थेव गवर्नमेंट मतलब अमेरिकी कंपनी के एंटारेस लॉन्च व्हीकल के फर्स्ट स्टेज को पावर देने के लिए फिलहाल Russia के आर डी वन एट वन इंजनों का इस्तेमाल किया जा रहा था। पर यूक्रेन और Russia के लड़ाई शुरू होने के बाद जिस तरीके से Russia के और Russia के agencies के ऊपर सैंक्शन लगा है, उसके बाद से और अमेरिका रशियन स्पेस agencies से इस तरीके के इंजनों को खरीदना संपूर्ण रूप से बंद कर दिया है। अब दोस्तों यहाँ पे Russia के स्पेस एजेंसी के तरफ से भारत को एक एक्सपोर्ट मार्केट के रूप में देखा तो जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो साल दो हज़ार नौ से ही भारत के जो स्पेस एजेंसी है मतलब इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से अपने लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम सेंटर में एक ऐसा ही लिक्विड इंजन के ऊपर काम किया जा रहा है, जिसे कि एस ई सी टू हंड्रेड या फिर कहते तो सेमी क्रायोजेनिक इंजन 200 कहा जाता है। दोस्तों, इन इंजनों को टू एन एम क्लास थ्रस्ट वाले लिक्विड रॉकेट इंजन के रूप में देखा जा रहा है और बताया जा रहा है कि ये डेवलपमेंट के लगभग आखिरी दौर पे है। जबकि दोस्तों, इन इंजनों को अगर Russia की तरफ से ऑफर किया गया आर डी वन नाइन वन इंजनों के साथ कंपेयर किया जाए तो ये रशियन इंजनों के मुकाबले में थोड़ा ही कम थ्रस्ट प्रोड्यूस करता है। आर डी वन नाइन वन इंजन का क्षमता करीबन two point zero nine N M है। और दोस्तों, ये जो इंजन भारत अपने लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम सेंटर में बना रहा है, ये heavy lift launch vehicle programme में इस्तेमाल होगा। मतलब भारत का जो G S L V mark three launch vehicle है, उस प्रोग्राम में भी इसका इस्तेमाल हो सकेगा और इसके बाद भी अगर भारत की तरफ से किसी अन्य व्हीकल को बनाया जाता है तो उसमें भी इसका इस्तेमाल हो सकेगा। अब दोस्तों, Russia के द्वारा बनाया हुआ इंजनों को अगर अमेरिका जैसे देश की तरफ से भी इस्तेमाल किया जा रहा तो आप समझ सकते होंगे कि ये जो इंजन है ये कितना क्षमताशाली और कितना बेहतरीन इंजन है। अब Russia की तरफ से अगर भारत के सामने मजबूरन इन इंजनों का ऑफर लेके आया गया है तो इसका फायदा भारत को अवश्य उठाना चाहिए और इन इंजनों का इस्तेमाल करने के साथ साथ भारत को इंजनों के टेक्नोलॉजी भी हासिल करना चाहिए। दोस्तों, इस तरीके के इंजनों से भारत अपने हैवी लिफ्ट व्हीकलों को और मजबूत कर सकेगा और भारत के पास जो फिलहाल लिफ्ट कैपेबिलिटी में थोड़ा कमी है उसे भी पूरा कर सकेगा। मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि Russia और यूक्रेन के लड़ाई शुरू होने के बाद भारत के लिए तो ये कई सारे दरवाजे को खोल दिया है। Russia के साथ भारत और अधिक करीब आया है तो वहीं पे Russia से भारत को दूर करने के लिए वेस्टर्न देश भी भारत के करीब आ रहा है। जबकि दूसरी तरफ दोस्तों, ये जो लड़ाई हुआ है इसके बाद से भारत काफी सस्ता कीमत में Russia से ऑयल भी परचेस कर रहा है, जबकि जो देशों के द्वारा Russia से हथियारों को परचेस किया जा रहा था वो देश अब भारत से हथियारों के स्पेयर पार्ट्स और अन्य सुविधाओं को मांग रहा है। हालांकि देखा जाए तो भारत के खुद के इंडिजीनियस हथियारों के एक्सपोर्ट भी बढ़ा है और दोस्तों इन्हीं कारणों की वजह से पिछले साल जहां पे अर्मेनिया और फिलीपीन के द्वारा बड़े मात्रा में हथियारों को परचेस किया गया है तो वहीं पे इस साल इससे भी अधिक देशों की तरफ से हथियारों को परचेस करने का इरादा जताया गया है और जल्द ही इस साल के भी पहले डील के ऊपर हस्ताक्षर होने के साथ साथ पिछले साल के रिकॉर्ड को तोड़ने का काम को भी शुरू कर दिया जाएगा।